दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों आज जो है ना मैं आपको धुनुची का एक नया मॉडल आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ। ये जो है ये गोवा का है, यानी कि कोंकण प्रदेश कहा जाता है। गोवा को कोंकण प्रदेश कहा जाता है। कोंकणी भाषा वहाँ पर बोली जाती है और बहुत ही जो है ना वहाँ की संस्कृति के बारे में वैसे तो बहुत लोग नहीं जानते और बहुत लोगों को मुझे नहीं पता क्योंकि कुछ गलतफहमी है कि वहाँ पर जो है ना पोर्तुगीज़ आदि लोगों का ही केवल संस्कृति है और उनका ही समाज है, उनका ही रिचुअल्स आदि चलता है। बिल्कुल नहीं, गोवा जो है वो कोंकणी हिंदू समाज का है। उन्हें जो है सारस्वत हिंदू कहा जाता है, जहाँ तक मैंने सुना है उन्हें सारस्वत हिंदू कहा जाता है। बहुत ही शास्त्र चर्चा आदि, धूप दीप आराधना नित्य प्रतिदिन करना, ये उनके जो है ना बहुत एक विशेषता होती है। उनके पूजा पद्धति आदि का ना ये एक बहुत बड़ी विशेषता होती है दोस्तों। तो इसलिए जो है आप अगर कभी भी जाते हैं गोवा में तो वहाँ के मंदिरों में भी आप अगर जाते हैं, जैसे कि शांता दुर्गा मंदिर में अगर आप जाते हैं, महालसा मंदिर में अगर आप जाते हैं, ऐसे कई सारे और भी मंदिर आदि हैं, वहाँ पर आपको ये धूप दीप आराधना का रिवाज जो है ना वो बहुत दिखेगा। और वहाँ पर ना वो लोग बिल्कुल भी अगरबत्ती आदि का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करते, बिल्कुल अगरबत्ती धूप बत्ती इनका बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करते। नेचुरल वाले जो ये धुनुची धूप होते हैं वही जो है वो लोग इस्तेमाल करते हैं। और ऐसे धुनुची पात्र में ये उनका ट्रेडिशनल धुनुची पात्र होता है। वैसे अभी जो है वो थोड़ा मतलब वैसे तो देखा जाए तो काफ़ी बड़े भी मिलते हैं, पर मैंने जो है केवल एक मॉडल मैं लेना चाहता था, जो कोंकण प्रदेश का एक धुनुची है वो मैं लेना चाहता था। इस वजह से जो है दोस्तों मैंने जो है ना छोटा ही लिया है, मतलब उतना बड़ा नहीं लिया है, क्योंकि मेरे पास वैसे तो बहुत सारे हैं, पर क्योंकि मुझे कलेक्ट करने का और सभी प्रदेश की धुनुची से जो है ना मुझे अब मेरा एक्चुअली देखिए दोस्तों, मेरा ना हर प्रदेश के जो भी सारे अच्छी चीज़ें हैं, जो भी सारे ऐसे हैंडीक्राफ्ट वाली चीज़ें हैं जो कि हस्तकला के विषय हैं, वो मुझे बहुत पसंद है। वो मैं हमेशा कलेक्ट करना चाहता हूँ। और मैं हर किसी के संस्कृति के साथ जो है ना मुझे एक बहुत प्यारा सा विषय जो है वो मुझे लगता है, क्योंकि हर संस्कृति से हमें कुछ ना कुछ मिलता है। हमारे हर हिंदू संस्कृति से जो है हमें कुछ ना कुछ मिलता है। हर प्रदेश की आप हिंदू संस्कृति में आपको कुछ ना कुछ एक सुंदरता मिलेगा, कुछ ना कुछ जो है वहाँ पर से आपको सीखने को मिलेगा। तो कोंकण में भी जो है आपको जो है ये वाले मॉडल के धुनुची मिलेंगे और वहाँ के हर घर में जो है नित्य प्रतिदिन ये धूप आराधना किए जाते हैं अपने पूरे घर में। और वहाँ पर पूरे घर में जो है एकदम ये धूप प्रज्वलन करके जो है ना पूरे घर में दिखाई जाती है। और साथ साथ में जो है मंदिर में तो दिए ही जाते, मतलब मंदिर में तो आरती आदि होती ही है। साथ में आप खासकर ये जो है नवरात्रि के समय आप वहाँ पर जाएंगे और गणेश उत्सव के समय अगर आप वहाँ पर जाते हैं कोंकण प्रदेश में, तो उस समय आपको काफ़ी खास तौर पे ये मिलेगा कि धुनुची आदि का प्रयोग वहाँ पर किस प्रकार से होता है। वैसे वो लोग जो है इसे धूपकंडी कहते हैं, क्योंकि आ, मैंने जिनसे लिया वो भी मुझे धूप कंडी बोल रहे थे बार बार जो है। मैं धूपदानी बोल रहा था पर वो मुझे धूप कंडी बोल रहे थे बार बार, तो शायद उनके वहाँ पर यही कहते हैं या फिर दूसरे और भी कई सारे नाम हो सकते हैं। गोवा की जो ये विशेषता क्या है देखिए, इसमें ये आप देख रहे हैं ये वाला हैंडल जो है ज़्यादातर आपको बाहर में कई सारे साउथ में भी आपको हैंडल जो है उसमें आपको वुडन वाला मिलेगा, यानी कि काठ काष्ठ का बना होता है। पर गोवा में ये काष्ठ का नहीं बनता है, ये जो है ना ये पीतल का बनता है इस प्रकार का। ये जुड़ा नहीं होता कभी भी, ऐसे आधा होता है पर कभी भी काष्ठ का नहीं बनता है, हमेशा ये पीतल का बनता है। अभी जो है बाहर से कुछ चीज़ें जो है वहाँ पर काष्ठ आदि का मिल जाता है, पर गोवा की जो पारंपरिक जो धुनुची है, जो कोंकण प्रदेश के जो पारंपरिक जो धुनुची है, तो कोंकण प्रदेश के पारंपरिक धुनुची में कभी भी काष्ठ का ये चीज़ नहीं बनता है, हमेशा ये पीतल का बनता है। और ये वाले ये वैसे तो देखिए ये मैंने छोटे में लिया है तो इसका फिर भी देखिए फिनिशिंग आदि काफ़ी अच्छा है। और ये बहुत वाला मोटा शीट नहीं है क्योंकि मैं जो है बहुत महंगा नहीं लेना चाहता था असल में दोस्तों, बस एवरेज में ही मैं लेना चाहता था। इसका ये जो है ये काफ़ी मोटा है, ये हैंडल जो है वो काफ़ी मोटा है और सख्त है, मतलब इससे जो है कोई समस्या नहीं होगा आपको धूप आदि देने में। और ये वाला शीट भी ठीक ठाक है, ऐसा नहीं कहा जा सकता कि बहुत पतला है, ठीक ठाक है आपके नित्य प्रतिदिन, क्योंकि छोटे वाले जब साइज़ में बनते हैं ना तो आ, कि साधारण घर के लिए ही उस हिसाब से बनाए जाते हैं। जैसे बड़े वाले थोड़े बनते हैं तो वो थोड़ा विशेष आदि के लिए बनाए जाते हैं, पर छोटे वाले जब भी जो बनाए जाते हैं मॉडल का तो मतलब और घर के पूजा के लिए ही बस थोड़े बहुत इस्तेमाल होंगे उस हिसाब से बनते हैं। तो ये वाले शीट जो है ना वो उतना मोटे में नहीं होता, ये मीडियम में होता है, तो ये ठीक ही है। अगर आप घर पे जो है नित्य प्रतिदिन इस्तेमाल करते हैं एक दो बार तो उसके लिए काफ़ी अच्छा है, अच्छे से साफ भी हो जाएगा। ये वाला जो है वो काफ़ी अच्छा है, हाथ भी आपका जा रहा है तो साफ भी आपका हो जाएगा अच्छे से। और नीचे वाला भी अच्छा सा फिनिश है, फिनिशिंग बहुत अच्छा है। और ये वाले जो है ये भी सही है। तो कोंकण का यही एक विशेषता मुझे दिखा जो कि इसमें वुडन वाला नहीं होता है, ये ज़्यादातर जो है वो पीतल का आपको मिलेगा, पीतल के हैंडल वाले जो है ना वो आपको मिलेगा। तो आ, उनके वहाँ पर धूप आराधना में आप बहुत सारे आजकल तो यूट्यूब चैनल में उनके जो है लाइव पूजा दिखाई जाती है मंदिर से भी उनके, और आ, आ, उनके वहाँ पर कुछ पूजा आदि के जो फेस्टिवल्स होते हैं वो भी आप देख सकते हैं। तो उनके जो है ना सबसे पहले धूप आराधना ही होता है, उसके बाद दीप आराधना ही होता है, दो धूप से आरती होती है और वहाँ पर नारियल छिलके आदि से ही जलाया जाता है, क्योंकि कोंकण में जो है नारियल गोवा के वहाँ उस तरफ तो है बहुत जो है नारियल का पेड़ है, तो नारियल के छिलके से ही जलाई जाती है। और धूप आदि का भी काफ़ी अच्छा प्रयोग होता है घर घर में ही। और पहले जो है धूप आराधना ही करते हैं, उसके बाद जो है दीप आराधना ही करते हैं वो लोग। आप लोग जो है गोवा के इस कोंकण के बारे में बहुत सारे लोगों को ना बहुत कम पता है, कोंकण के ऐसे रिचुअल्स के बारे में, पूजा के बारे में। पर कोंकण की धूप दीप आराधना बहुत ही ज़्यादा सुंदर है दोस्तों। कभी आप लोग थोड़ा स्टडी करके या फिर यूट्यूब आदि इस तरह की जगह पर जो है आप थोड़ा खोज कर देखिएगा, काफ़ी अच्छी जानकारी मिलेंगे वहाँ पर आप, आप लोगों को। बहुत ही सुंदरता से जो है ना, बहुत ही साफ़ सफाई से वहाँ के मंदिर आदि जो है वो लोग रखते हैं और अपने घर को भी बहुत साफ़ सुथरा रखते हैं और बहुत धूप आदि करते हैं, बहुत फ्रेश रहता है घर आदि जो है। और सुबह शाम बिल्कुल जो है, मैंने ये साउथ में भी वैसे देखा है कि सुबह शाम जो है धूप आदि करते हैं, और कोंकण में भी जो है उस प्रकार से ही ये धुनुची धूप, वहाँ पर अगरबत्ती धूप बत्ती का बिल्कुल प्रयोग आपको मिलेगा ही नहीं। वहाँ पर ऐसे धुनुची धूप से ही जो है धूप करते हैं दोनों वक्त, धूप आराधना करते हैं विशेष पर्वों में। धूप दीप आराधना एक विशेष बोल सकते हैं कि आप कोंकण के पूजा पद्धति का एक विशेष नियम जो है वो धूप दीप आराधना ही है। तो यही था कोंकण वाला ये मॉडल जो है आप लोगों को दिखाना था कि कोंकण में जो है मतलब गोवा के तरफ जो है धूप आराधना का किस पात्र में किया जाता है और किस प्रकार का ये होता है। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों मुझे कमेंट्स ज़रूर करिएगा और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।